Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही ब्यूटीफुल सा neck design. उसके लिए मैंने ली हुई है यहाँ पे कैनवस। कैनवस ऑन फोल्डेड में मैंने आठ इंच ब्रॉड रखी है और सबसे पहले ऊपर लेंगे हम फोर इंच, ठीक है, जो नेक हम लेंगे। उसके बाद एक इंच का मार्क और करेंगे और वन इंच का मार्क और करेंगे। उसके बाद हम रखेंगे गले की लंबाई, तो लंबाई मैंने रखी है यहाँ पर फोर इंच और इसको इस तरह से स्क्वायर में मिला लेंगे, ठीक है। ये हम बोट नेक यहाँ पे तैयार करेंगे और ये जो नेक है ये Double Neck बनेगा हमारा, डबल कपड़े में हम बनाएंगे ये। तो यहाँ पे हमने वन इंच का मार्क करना है। मैंने यहाँ पे वन इंच रखा है, आप चाहे तो पॉइंट सेवन फाइव भी रख सकते हो, मतलब पौना इंच भी रख सकते हो इसकी चौड़ाई, ठीक है, ये आप अपने हिसाब से रख सकते हो, बट अगर आप वन इंच रखोगे तो ज़्यादा सही रहेगा ये। तो ऊपर जो हमने वन इंच लिया था उसके उस साथ में हम इसको मिला लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम दूसरा गला लेंगे, तो दूसरे गले की जो डेप्थ है वो रखेंगे हम साढ़े सात इंच। जिस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे ही आपको भी रखना है इसको। और इसकी जो शेप है ना वो हमने हल्की सी वी में देनी है, ठीक है। राउंड जो वी नेक होता है ना उसी तरह से हमने इसकी शेप देनी है। तो ये मैंने यहाँ पे शेप इसकी दे दी है। अब इसकी चौड़ाई भी मैं यहाँ पे वन इंच रख रही हूँ, लेकिन वही है कि आप इसको पौना इंच भी रख सकते हो, मतलब जीरो पॉइंट सेवन फाइव भी रख सकते हो। तो ये जो ऊपर हमने वन इंच लिया था उसके साथ हम इसको मिला लेंगे। और ध्यान रहे ये ऑन फोल्डेड साइड से मैं बाहर की तरफ को कर रही हूँ, ये जो नेक है हमारे, ठीक है। अब ये नेक हम Cutting करेंगे, बनने के बाद बहुत ब्यूटीफुल लगता है ये नेक, तो आप इसको बना करके ज़रूर देख सकते हो। और अगर प्लीज़ अगर पसंद आएगी वीडियो तो अपनी फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हम नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेट हो सकें। तो यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से कट कर लूँगी, ठीक है। ये हमने कट कर लिया एक नेक। अब ऊपर वाले नेक की जैसे हमने शेप दी थी उसी के अकॉर्डिंग हमने इसको कट कर लेना है। ये बोट नेक है जो ऊपर वाला है, ठीक है। अब कुछ इस तरह से हमारा नेक खुलेगा ये, और ये दूसरा नेक हमारा कुछ इस तरह से लगेगा। तो चलिए अब हम इसको लगाते हैं कपड़े के ऊपर। तो कपड़े के ऊपर किस तरह से लगाना है वो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे अपना जो वी की तरह हमने नेक काटा हुआ है वो, उसको रखेंगे हम कपड़े के ऊपर। और दूसरा जो है मैं वाइट कपड़े के ऊपर रखूँगी क्योंकि मैं डबल कपड़ा यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो दूसरा जो गोल गला है, मतलब जो मेरा बोट नेक है, उसको रखूँगी मैं वाइट fabric के ऊपर, ठीक है। जो मेन आपका kurti का fabric है वो आपने रखना है उसी कपड़े के मैचिंग में रखना है, ठीक है। और जो दूसरा आपका मैचिंग कलर का होगा, मतलब अलग कलर का कपड़ा होगा, वो आपने बोट नेक में रखना है। तो मेरी जो kurti है वो है इस कलर की, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे, ठीक है, बैंगनी कलर की है, पर्पल कलर की। अब इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पे मार्किंग कर लूँगी। जैसे मैंने इसकी चौड़ाई कितनी रखी थी तो उसी हिसाब से मेज़र करते हुए कपड़े के ऊपर इधर उधर हमने सिलाइयाँ लगा लेनी है। इसमें दोनों तरफ से स्टिच कर लेना है ताकि हमारा गला खुले ना, एक्स्ट्रा ना हमारा ब्रॉड बने ये गला, इसीलिए। अब मैं यहाँ पे इसके बिल्कुल सेंटर से कच्ची सिलाई लगा लूँगी क्योंकि मेरी जो बुक रूम है वो फ्यूजिंग वाली नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे इसको लगा रही हूँ। तो नेक मैंने ज़्यादा आपको नहीं दिखाया क्योंकि ये फोल्ड करना था, तो फोल्ड करना आपको आता है आराम से। इसके बाद हमने हाफ इंच कट करते हुए उसको फोल्ड कर लेना है। अब हम लगाएंगे इसको अपनी kurti के ऊपर अटैच करेंगे। तो kurti के ऊपर अटैच करने के लिए राइट साइड हमारी रहेगी अंदर की तरफ को और रॉन्ग साइड रहेगी हमारी बाहर की तरफ को, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। ठीक है, जो नेक है हमारा उसकी बाहर की तरफ को है ये साइड और अंदर की तरफ को हमारी राइट साइड है। अब बुक रूम के बराबर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। सबसे पहले हम सेंटर से एक सिलाई लगाएंगे नीचे को, ताकि हमारा नेक जो है उसकी फिनिशिंग अच्छी आए, वो खिसके ना कहीं से भी हमारा कपड़ा, इसीलिए हम ये सेंटर वाली सिलाई लगाते हैं। उसके बाद हम बुक रूम के बिल्कुल बराबर सिलाई लगाएंगे, जितना हमारा की नेक है उसी के बराबर हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, मैं बिल्कुल स्लो करके आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको इजी हो देखने में, ठीक है, सीखने में आपको कोई भी दिक्कत ना आए, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ। अब यहाँ से हमने क्या करना है, यहाँ से आप देख सकते हो बिल्कुल बुक रूम के बराबर मैंने कपड़े के ऊपर सिलाई लगाई है। ये बुक रूम के ऊपर सिलाई आपको नहीं चढ़ानी है, अदरवाइज आपका नेक जो है वो ख़राब हो जाएगा उसकी शेप। तो यहाँ पे इसकी Cutting कर लेनी है। Cutting मैंने इसकी कर ली है और साथ में छोटे छोटे आपको नॉचेज में इसमें लगा लेनी है, छोटे छोटे कट लगा लेने हैं और उसके बाद इस तरीके से हमने इसको आयरन कर लेनी है। तो यहाँ पे आपने देख लिया मैंने इसको आयरन कर ली है। अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे मैंने अपने नेक को एक साइड से अटैच कर लिया है, बिल्कुल सेंटर से मैंने सिलाई लगाई है और कपड़े के ऊपर अटैच कर लिया है जो वाइट कलर का है। और अब दूसरा कपड़ा हमने नीचे रखना है और इसी के बराबर हमने सिलाई लगानी है। ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे। और अगेन हमने जो सिलाई है वो बुकरम के बिल्कुल बराबर लगानी है, बुकरम के ऊपर आपको सिलाई नहीं चढ़ानी है, सिलाई आपकी कपड़े के ऊपर ही लगनी चाहिए। तो अब हमारा जो डबल कपड़ा है नीचे हमने रखा हुआ उसको हम आधा इंच मार्जिन रखते हुए जो एक्स्ट्रा fabric है उसको कट कर लेंगे नीचे वाली तरफ से। इसको हमने फोल्ड करना है, ठीक है, और ऊपर की तरफ से भी हम आधा इंच मार्जिन रखते हुए उसको फोल्ड कर लेंगे, फोल्ड नहीं करेंगे सॉरी, इसको कट कर लेंगे। अब यहाँ पे भी हम हल्के हल्के नॉचेज लगाएंगे ताकि हमारी कोई भी प्लीट्स वगैरह ना पड़े और हमारा जो काम है वो सफाई के साथ हो।
तो यहाँ पे मैंने इसको कट कर लिया है, ठीक है। अब हम इसको पलटेंगे, राइट साइड की तरफ को पलट के इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। इस तरीके से आपने भी इसको आयरन कर लेनी है पूरा। तो मैंने यहाँ पे इसमें आयरन कर ली है। अब आप चाहे तो एक साइड से या दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इसको सिलाई लगा सकते हो। इस तरीके से इसको फोल्ड करते जाना है और इसके ऊपर प्रेस करते जाना है, ठीक है। इस तरीके से भी कर सकते हो या आप चाहे तो बाद में भी इसको फोल्ड कर सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगता है वैसे कर सकते हो। अगर आप प्रेस के साथ कर सकते हो उसको फोल्ड तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब चलिए इसको सिखाती हूँ मैं आपको उसको kurti के ऊपर किस तरीके से हमने लगाना है। तो kurti के ऊपर लगाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेंगे। टॉप स्टिच लगाने से क्या होता है, हमारी फिनिशिंग अच्छी आती है, जो भी हमने प्रेस वगैरह की है वो ख़राब नहीं होगी। तो अब हम लगाएंगे इसको kurti के ऊपर। तो kurti के ऊपर लगाने से पहले हम सबसे पहले तो हम इसको इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे, ठीक है। पहले हम kurti के ऊपर नहीं लगाएंगे इसको, सबसे पहले हम इसके ऊपर सिलाई लगा के इसको फोल्ड कर लेंगे। तो अगर आपने प्रेस के साथ भी इसको फोल्ड कर लिया है तब भी आपको ये सिलाई लगानी ही पड़ेगी, या आप चाहे तो जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ सीधा इस तरीके से भी डायरेक्ट फोल्ड कर सकते हो। तो नज़दीक से मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको फोल्ड करते जाना है अंदर को। और ये ध्यान रहे ये नेक हमारा बिल्कुल बाहर दिखेगा, तो इसीलिए ये बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, मतलब इसमें कोई भी एक्स्ट्रा fabric आपको बाहर नहीं दिखना चाहिए, बिल्कुल सफाई के साथ इसके ऊपर आपको काम करना है। तो बस इस तरीके से आपको फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो मैंने सिलाई लगा ली है यहाँ पे। उसके बाद मैं लूँगी कपड़े का एक पीस, ठीक है। उसके ऊपर भी मेरे को सिलाई लगानी है। जो मेन fabric है होगा हमारा kurti का, उसी तरह का कपड़ा आपको लेना है और उससे हमने इस तरीके से तैयार करनी है। ये एक इंच की चौड़ाई है इसकी, इसी तरीके से आपको भी रखना है एक इंच की चौड़ाई, ठीक है। अब हम अपने नेक को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से लगभग ये देखिए लगभग दो इंच तक हम इसमें सिलाई लगाएंगे। यहाँ से कपड़े के ऊपर थोड़ा सा सिलाई लगाएंगे। और ये जो हमने बना के रखा है, यहाँ पे जो पट्टी हमने बना के रखी थी इसमें हमने प्रेस वगैरह भी कर दी है, तो इसको हमने इस तरीके से रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं दिखाऊंगी किस तरीके से आपने रखना है इसको। सबसे पहले तो यहाँ पे आप सिलाई लगा लीजिए, लगभग दो इंच की सिलाई आपने लगानी है इसमें, ठीक है। दो इंच की सिलाई लगानी है। उसके बाद आपने इसको इस तरीके से करना है। तो ये नेक हमारा कुछ इस तरीके से आएगा। तो अब चलिए मैं आपको बताती हूँ इसमें सिलाई लगाना किस तरीके से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। सबसे पहले तो हम इसमें ये जो आप देख रहे होंगे इसको हल्का सा आपने यहाँ पे इसमें मतलब आ, मैं एक पैर भी नहीं बोलूँगी, एक पैर भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्वार्टर इंच बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो हल्का सा मतलब जितनी हमारी सिलाई आए लगभग दो या ढाई इंच तक आपकी ये सिलाई आएगी नीचे तक, ठीक है। यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। इस तरीके से ये एक साइड से लगानी है सिलाई, फिर उसके बाद दूसरी साइड से आपको सिलाई लगानी है। तो लगभग ढाई इंच तक ये सिलाई लगेगी आपकी। आप एक बार मेज़र करके देख लीजिएगा।
तो एक साइड से मैंने सिलाई लगा ली है। अब जितनी एक साइड लगाई है उतनी ही सिलाई आपको दूसरी साइड भी लगानी है। तो यहाँ पे भी लगभग ढाई इंच तक आप सिलाई लगा लीजिए नीचे तक। तो ये दिख जाएगा आपको नेक। ये कपड़े के ऊपर हल्का सा आपको दबाना है, बहुत ज़्यादा आपको नहीं दबाना है ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है, दोनों तरफ से सेम रहेगी हमारी। ठीक है, अब यहाँ पे सिलाई हमारी लग चुकी है। अब इसके बाद देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले सेंटर इसका निकालेंगे। ठीक है, सेंटर पे एक मार्किंग करेंगे। अब सेंटर से एक साइड को एक इंच रखेंगे, सेंटर से दूसरी साइड को भी एक इंच रखेंगे और ये जो हमारी पट्टी है इसको कुछ इस तरीके से रखेंगे। ये एक इंच के पास रहेगी, देखिए एक साइड इसकी एक इंच के पास रहेगी और दूसरी साइड भी इसकी एक इंच के पास रहेगी। सेंटर से जो एक इंच हमने दोनों तरफ को एक एक इंच दोनों तरफ को लिया है, वहाँ पे हमने ये पट्टी कुछ इस तरीके से लगानी है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से हमने ये लगानी है। ठीक है, अब इसके ऊपर हमने सिलाई लगा लेनी है और सिलाई लगा के इसको सिक्योर कर लेना है। अब ये हमारी मैचिंग कलर की सिलाई लगेगी, मतलब जैसा आपका थ्रेड होगा, थ्रेड आपको उसी कलर का लगाना है जैसा आपका कि शर्ट का कपड़ा होगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से ये लगा ली है इसमें सिलाई। ठीक है, आगे तक आपको इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है पूरी और फिर इसमें पूरा टॉप स्टिच आपने लगा लेना है ऊपर तक। फिर तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसमें लगा ली है। अब बाद में मुझे लग रहा था थोड़ा ये कम हुआ, मतलब इसमें कुछ अच्छे से डेकोरेशन नहीं हुई। ये नीचे जो सिलाई है मेरी कच्ची सिलाई है, इसको मैं बाद में निकाल दूंगी। तो उसके बाद मैंने क्या किया, इसके ऊपर मैंने एम्ब्रॉयडरी कर ली, क्योंकि मेरी जो मशीन है उसमें एम्ब्रॉयडरी हो रही थी, एम्ब्रॉयडरी भी कर सकते हैं। और मैंने रिव्यू भी आपके साथ शेयर किए हैं इस मशीन के। तो यहाँ पे मैंने इसमें एम्ब्रॉयडरी कर दी थी, मैं अभी आपको दिखाऊंगी तो एम्ब्रॉयडरी करके कैसा इसका लुक दिख रहा है। थोड़ा सा मतलब Brother F S one zero one मेरे पास स्विंग मशीन है जिसमें मैंने कुछ इस तरीके से इसको एम्ब्रॉयडरी की थी, तो बहुत सुंदर लग रहा था। और मैंने पूरी सिंपल कुर्ती को अच्छे से डेकोरेट किया था, इसको पूरी कुर्ती का लुक भी मैं आपको दिखाऊंगी। I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, आपको मेरे नेक की वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। पसंद आया होगा तो आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करना है। सो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।